टीम इंडिया के तेज गेंदबाजों की धाक आज पूरी दुनिया में है। एक समय था हमारे सिर्फ बल्लेबाजों की तारीफ हुआ करती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। हमारे तेज गेंदबाजी आक्रमण से आज दुनिया की बड़ी सी बड़ी टीमें डरती हैं, चाहे बात स्विंग की हो या फिर तेज रफ्तार की। भारतीय टीम के पास आज हर तरीके के हथियार हैं। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज Bhumeshwar Kumar ने अपने डेब्यू के बाद से ही लगातार सुर्खियां बटोरी थी। उनकी दोनों ओर स्विंग कराने की क्षमता ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया था। कहा जा रहा था ये युवा तेज गेंदबाज कई बड़े रिकॉर्ड तोड़ेगा, लेकिन किस्मत को तो कुछ और ही मंजूर था। लगातार चोटों से परेशान Bhumeshwar Kumar को लेकर अब जो खबर आ रही है वो भारतीय क्रिकेट फैंस को निराश कर देगी। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मैच में टीम इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच मैच खेला जाएगा। इसके बाद टीम इंडिया इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की टेस्ट सीरीज खेलेगी। टीम इंडिया की टेस्ट टीम का ऐलान जब हुआ तो इसमें तेज गेंदबाज Bhumeshwar Kumar को नहीं जगह मिली। ये चौंकाने वाला फैसला था और हर कोई इस बारे में बात भी कर रहा था। बाद में खबर सामने आई कि उन्हें इंग्लैंड दौरे के लिए इसलिए नहीं चुना गया क्योंकि उनकी फिटनेस को लेकर अभी अनिश्चितता बनी हुई है। लेकिन अब जो खबर सामने आई है उसके अनुसार Bhumeshwar Kumar का चयन इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वो टेस्ट क्रिकेट के सबसे बड़े फॉर्मेट में खेलना ही नहीं चाहते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया के एक रिपोर्ट के मुताबिक Bhumeshwar Kumar अब अपना सारा ध्यान टेस्ट क्रिकेट से हटाकर लिमिटेड ओवर क्रिकेट में लगाना चाहते हैं। वो चोटों से परेशान हैं और अपने शरीर पर अब ज्यादा बोझ नहीं डालना चाहते हैं। उनके टेस्ट करियर की बात करें तो उन्होंने जनवरी 2018 के बाद से ही कोई भी प्रथम श्रेणी मैच नहीं खेला है। उन्होंने आखिरी बार जनवरी 2018 में जोहान्सबर्ग में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट मैच खेला था। इसके बाद से Bhumeshwar Kumar को लिमिटेड ओवर के फॉर्मेट के लिए ही सिर्फ चुना गया है, लेकिन टेस्ट मैचों के लिए उन्हें फिट नहीं समझा गया। Bhumeshwar Kumar को आईपीएल के पिछले सीजन में चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ चोट लग गई थी, जिसके बाद वो पूरे आईपीएल सीजन से ही और ऑस्ट्रेलिया दौरे तक में भी नहीं जा सके थे। Bhumeshwar Kumar ने साल 2013 में भारत की तरफ से टेस्ट में डेब्यू किया था। वो इसके बाद मात्र 21 टेस्ट मैच ही खेल पाए हैं। 21 टेस्ट मैच में 26 की औसत से उनके नाम तिरसठ विकेट है। वहीं वनडे क्रिकेट की बात करें तो 117 मैचों में 138 विकेट उनके नाम है। वहीं टी ट्वेंटी I मैचों में 48 मैचों में उन्होंने 45 विकेट लिए हैं।